नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। आज हम सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों की जीत की सक्सेस स्टोरी में बात करेंगे एक गंभीर और लाइलाज बीमारी rectal cancer के बारे में। दोस्तों, जब रेक्टम्स के हेल्दी सेल्स में कोई चेंजेस आते हैं तो ये बीमारी होने की आशंका होती है। अधिकतर इस बीमारी में एब्डोमिनल पेन, पेट दुखना, कॉन्स्टिपेशन होना, वेट लॉस होना, ये सब सिम्टम्स देखे जाते हैं और मेडिकल साइंस में इसका कोई कारगर इलाज भी नहीं बताया गया है। अधिकतर डॉक्टरों द्वारा सर्जरी या ऑपरेशन की ही सलाह दी जाती है। ऐसे ही इस बीमारी से परेशान थे परसराम गौड़ जी, जिन्हें पहले शुरुआत में पेट में दर्द हुआ। उनके परिवारजनों के द्वारा उनका डॉक्टर से इलाज करवाया गया, लेकिन उन दवाइयों से उन्हें आराम नहीं पड़ा। फिर उन्होंने टेस्ट करवाया, तब जाके उन्हें पता लगा कि उन्हें rectal cancer की गंभीर बीमारी की समस्या है। तब उन्होंने Dr. Arpit Chopra Jain को संपर्क किया और modern homeopathy दवाइयों को अपनाया, जिसके चलते उन्हें केवल तीन से चार महीने में आराम पड़ गया और वे इसके लिए Dr. Arpit Chopra Jain को धन्यवाद भी देते हैं। तो आइए जानते हैं परसराम गौड़ और उनके परिवार से modern homeopathy दवाइयों की rectal cancer पर एक और जीत की सक्सेस स्टोरी।
नमस्ते, मैं छाया गौड़, मैं बाईस भालेकरीपुरे में रहती हूँ। मैं मेरे पापा को पेट दर्द की वजह से हमने अस्पताल में दिखाया तो उन्होंने उन्हें दवाइयाँ दी जिससे आराम नहीं पड़ा। उसके कारण हमें उनकी जांच कराना पड़ी। उनकी जांच में उन्होंने एमआरआई लिखी। एमआरआई करवाने के बाद में हमें पता पड़ा कि उन्हें rectal cancer है, जिसके कारण उन्हें ये सब परेशानियाँ आ रही है। तो हमें कि हमारी मौसी विमला गौड़ ने modern homeopathic के बारे में बताया। उसके बाद में उन्होंने हमें सर अर्पित चोपड़ा जैन से मिलवाया, जिन्होंने मेरे पिताजी का इलाज करा और उनके इलाज के दौरान वह पाँच छः महीने में ही ठीक हो गए। मैं सर अर्पित चोपड़ा जैन का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। सर ने हमें दवाई के दौरान कुछ परहेज या फिर कोई भी साइड इफ़ेक्ट की अलग से कुछ दवाइयाँ कुछ भी नहीं लिखी। हमें सिर्फ यही दवाइयाँ से मेरे पिताजी ठीक हो गए। मैं उनको दिल से धन्यवाद देना चाहूँगी कि उन्होंने मेरे पिताजी को ऑपरेशन से, थेरेपियों से और अन्य दूसरी साइड इफ़ेक्ट दवाइयों से उन्हें बचाया और अपनी होम्योपैथिक दवाई से ही उनके इलाज जल्दी से जल्दी और उन्हें ठीक जल्दी से जल्दी ठीक कर दिया। मैं लोगों को यही संदेश देना चाहूँगी कि जैसे ही उन्हें इस बीमारी के बारे में पता चले, वो सीधे Dr. Arpit Chopra Jain sir के पास जाएं और अपना तुरंत ट्रीटमेंट कराएं, जिससे वह जल्दी से जल्दी ठीक हो सके।
नमस्कार, मैं परसराम गौड़, मेरा रह, रहने का निवास है बाईस भाले करीपुरा, बोई मोहल्ला, इंदौर। मुझे rectal cancer था।
मैंने हरप्रीत डॉक्टर हरप्रीत चोपड़ा जी, जी, जी के यहाँ से ट्रीटमेंट करवाया और मुझे उन्होंने छः सात महीने में ठीक कर दिया। मैं अब पूरी तरह ठीक हूँ और मैं लोगों से ऐसा अनुरोध करूँगा कि वो अपना इलाज डॉक्टर हरप्रीत चोपड़ा जैन के पास ही करवाएँ। डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद, जो मेरे को बहुत कम समय में उन्होंने ठीक कर दिया और पैसे भी कम लगे, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। परहेज तो उन्होंने को कुछ नहीं बतलाया और बहुत जल्दी से जल्दी ठीक कर दिया, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं हुआ। हाँ, तेज़ काम करती है, बराबर करती है और अच्छा इलाज है, बढ़िया। पाँच छः महीने में मुझे ठीक कर दिया और ऑपरेशन ऑपरेशन सबसे बच गया मैं। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब का।
तो दोस्तों, ये थे परसराम गौड़ जी और उनकी बेटी, जिन्होंने बताया कि किस तरह से इस गंभीर बीमारी को modern homeopathy दवाई की मदद से जड़ से खत्म किया गया, जिसके लिए वे Dr. Arpit Chopra Jain का आभार भी मानते हैं। तो चलिए जानते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से कि किस तरह से rectal cancer जैसी गंभीर बीमारी व एब्डोमिनल से जुड़ी गंभीर बीमारी को modern homeopathy दवाइयों की मदद से जड़ से खत्म किया जा सकता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homoeopathy and director of Aarogya super speciality modern homoeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक कॉमन कैंसर रेक्टल कार्सिनोमा। इसका मतलब कोलोरेक्टल कार्सिनोमा, जो हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में एक पार्ट होता है रेक्टम, जिसमें कई बार कैंसर की स्थिति पैदा हो सकती है और कई बार ये जो स्थिति है कोलोन तक आगे बढ़ चुकी होती है, इसलिए इसे कॉमन टर्म में कोलोरेक्टल कार्सिनोमा के नाम से भी माना जाता है। दोस्तों, ये एक ऐसा कैंसर है जिसमें कई प्रकार के कारण जो हो सकता है कि पास्ट हिस्ट्री में पेशेंट को कभी तकलीफ देते रहें, हो सकता है उसे कभी पाइल्स, फिशर या फिस्टुला का कोई पुराना कोई प्रॉब्लम रहा हो, उसे क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रही हो, उसे कोई प्रकार की लीवर पैथोलॉजी की प्रॉब्लम डिटेक्ट हुई हो, या फिर हो सकता है कि किसी प्रकार की chemical side effects long time तक किसी दवाई का सेवन करने की मजबूरी के कारण, या हो सकता है कि कैंसर का जो ऑटोमिनस फिनोमिना है जिसके कारण वो सेल्फ डिटेक्ट हो सकता है। ऐसे किसी भी कारण के कारण अगर किसी भी स्थिति में कोलोरेक्टल कार्सिनोमा या कार्सिनोमा रेक्टम की स्थिति बनती है तो निश्चित रूप से मेडिकल साइंस के लिए इस तरीके के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले ऑपरेशन का सजेशन दिया जाता है। जितनी भी लंबाई में ये जो कैंसर एक्सटेंशन के रूप में पाया जाता है उतनी जगह को ऑपरेट किया जाता है और फिर बाद में कीमोथेरेपी एवं रेडियोथेरेपी के माध्यम से इसे कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन दोस्तों, कई बार ऐसा देखने में आया है कि किसी कारण से उम्र का कोई बड़ा पड़ाव के बावजूद अगर कैंसर के लिए कीमोथेरेपी और सर्जरी कराने की अवस्था नहीं है, या हो सकता है कि वो एक्सटेंशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि आसपास के सभी कई प्रकार की ऑर्गन्स को उसने अपने आप में इंक्लूड कर लिया हो, तो ऐसी अवस्था में ऑपरेट करना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि जब हम ऑपरेट करते हैं तो लगभग कई सारे पार्ट्स को रिमूव करने की स्थिति आ सकती है, जो कि इतना संभव नहीं माना गया है। ऐसी अवस्था में जब बिना ऑपरेशन के, बिना कीमोथेरेपी के अगर किसी भी कारण से अगर किसी पेशेंट को ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो या ऐसी कोई अवस्था जिसमें पेशेंट ये चाहता हो कि हमें ऑपरेशन नहीं कराना पड़े, उसका वो सामना कीमोथेरेपी की जो मजबूरी या उसके जो केमिकल साइड इफेक्ट्स होने की जो संभावना है उसका पेशेंट सामना नहीं करना चाहते हो, या ऐसी किसी भी अवस्था में आपको लगता है कि आप इसके लिए कोई अल्टरनेट सिस्टम से कोई ऐसा ट्रीटमेंट देख रहे हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि हम सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी और इम्यूनोथेरेपी, ये जो कैंसर के चार प्रकार के जो ट्रीटमेंट हैं हम एक ही साथ एक ही ट्रीटमेंट के अंदर एक तरीके से हम कंप्लीट मोड में ले सकें, तो शायद आज उसका हम जवाब देने जा रहे हैं। Super speciality modern homeopathy concept, modern homeopathy का एक ऐसा चमत्कार जो कि होम्योपैथी का मॉडर्नाइजेशन करके modern homeopathy के नाम से हमने बनाया है, जो कि किसी भी प्रकार के कैंसर के लिए, चाहे वो रेक्टल कार्सिनोमा हो, चाहे वो अन्य किसी भी प्रकार का कैंसर हो, किसी वरदान या चमत्कार से कम नहीं साबित हो रहा है। उसका मुख्य कारण कि हम लोग जो दवाइयाँ देते हैं उसके आधार पर हम जो पैथोलॉजी है उस पर सीधा सीधा पैथोजेनेसिस क्राइटेरिया के आधार पर एक तरीके से टारगेट एक्शन करते हैं, जिससे हम चारों काम एक साथ कर पाते हैं, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी और इम्यूनोथेरेपी, जो कि हम केवल दवाइयों के माध्यम से करने की कोशिश करते हैं। इसका मतलब हम कोई भी प्रकार की जो कैंसर की गठान है उसे बढ़ने से रोकते हैं। इसका मतलब हम कीमोथेरेपी का काम करते हैं, उसे डिसोल्यूशन की इस अवस्था में लाने लग जाते हैं, चाहे वो गठान एक हो, दो हो, कई प्रकार की मेटास्टेटिक रेंज पर जाकर किसी भी प्रकार की अवस्था में जनरेट हुई हो, उसे सभी को डिसोल्यूशन की प्रक्रिया चालू करते हैं। इसका मतलब हम रेडियोथेरेपी करते हैं। अगर हम किसी भी तरीके से इन गठानों को अगर डिसॉल्व कर लेते हैं तो निश्चित रूप से ये सर्जरी का रूप माना जाता है। तो निश्चित रूप से ऐसे काफी सारे पेशेंट्स हैं जिन्होंने कीमो रेडियो सर्जरी के बजाय केवल modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर आज भी अपने इन तीनों माध्यम से जो उन्हें बचाव करने की स्थिति मिलती है वो हमने केवल दवाइयों के माध्यम से उन्हें प्रदान किया। और साथ में एक अन्य मॉड, आपकी खुद की इम्यूनिटी रिस्पांस को बढ़ाना, इसका मतलब इम्यूनोथेरेपी, क्योंकि पेशेंट जब कैंसर से ग्रसित होता है तो निश्चित रूप से वो काफ़ी कमजोर हो चुका होता है और कई बार कीमो रेडियो सर्जरी के बावजूद भी जब पेशेंट हमारे पास आता है, रिकरेंस लेकर आता है या एक तरीके से काफ़ी वो कमजोर स्थिति में आ चुका होता है, और खास करके स्टेज थ्री के एंड स्टेज वाला कैंसर या स्टेज फोर का जो कैंसर है जो लगभग मेडिकल साइंस में एक तरीके से असंभव इलाज के रूप में माना जाता है, ऐसे कई प्रकार के पेशेंट जब हमारे पास आते हैं तो उसके लिए हमें इम्यूनोथेरेपी जैसा जो कंसेप्ट है वो भी हम modern homeopathy से साथ में प्रदान करते हैं। इसका फायदा ये मिलता है कि पेशेंट का इम्यूनिटी रिस्पॉन्स भी बढ़ता है, उसका बॉडी रिस्पॉन्स एक्टिव होता है और कहीं ना कहीं वो कैंसर से फाइट करने की दिशा में एक कदम modern homeopathy से लेकर अच्छे से आगे भी बढ़ पाता है। और साथ में जिस तरीके से हम अटैकिंग थ्योरी देकर, एग्रेसिव थेरेपी देकर कैंसर पर अटैक करते हैं, उसके माध्यम से कीमोथेरेपी, सर्जरी और रेडियोथेरेपी का काम हम modern homeopathy के माध्यम से देकर ऐसे कई प्रकार के क्रिटिकल और अंतिम अवस्था के कैंसर में भी किसी न किसी तरीके से पेशेंट की मदद करते हैं। और दोस्तों, न केवल मदद करते हैं बल्कि ऐसे कई चमत्कार साबित हो चुके हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि स्टेज फोर के कैंसर में भी, स्टेज थ्री के कैंसर में भी, अगर आप शुरुआती अवस्था में अगर हमें प्राइमरी ट्रीटमेंट के रूप में स्टेज वन और टू में भी मौका देते हैं तो निश्चित रूप से हम लोग modern homeopathy से जो ट्रीटमेंट आपको प्रोवाइड करते हैं, निश्चित रूप से उसका फायदा आपको काफी काफी शीघ्र मिलता है और काफी असरकारी रूप से भी ये आपके लिए साबित होता है। दोस्तों, आज रेक्टल कार्सिनोमा के एक ऐसे ही पेशेंट के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, मिस्टर परसराम गौड़, जो कि इंदौर मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, जिन्होंने करीब साठ पैंसठ साल की उम्र में लगभग rectal cancer की जो डिटेक्शन उन्हें जब हुई थी तो लगभग इस एज में उन्हें ऑपरेशन करने की जो मजबूरी थी वो, वो स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। उन्हें कीमोथेरेपी के बारे में जो बताया गया था उसे वो लेना नहीं चाहते थे और इस तरीके से जो कैंसर का जो ट्रीटमेंट होता है, जो एक तरीके से काफी कॉस्टली खर्चा था, वो भी वो वहन करने की स्थिति में नहीं थे। दोस्तों, ऐसी ही अवस्था में जब मिस्टर परसराम गौड़ जी के पास जब कोई विकल्प नहीं बचा था, उनको किसी ने modern homeopathy के बारे में बताया और उन्होंने सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy में हमारे क्लिनिक पर आकर Arogya super speciality modern homeopathy clinic, जो कि मेरी क्लिनिक का नाम है, वहां पर आकर हमसे ट्रीटमेंट चालू किया। और दोस्तों, यह चमत्कार था modern homeopathy super speciality concept treatment का कि केवल चार महीने के ट्रीटमेंट से उनकी जो चार सेंटीमीटर की जो लीजन थी वो पूरी तरीके से डिसॉल्व हुई। और जिस तरीके से रेक्टल कार्सिनोमा की जो लीजन उन्हें बताई गई थी, जो कि उनके पहले की सीटी स्कैन के रिपोर्ट में हम देख सकते हैं, उसे हमने जब चार महीने बाद जब रीचेक कराया तो निश्चित रूप से उसमें केवल इंफ्लामेटरी चेंजेस के जो सिम्टम्स हैं वो दिखाई दिए और इस तरीके से उनका जो कार्सिनोमा का जो गठान था पूरी तरीके से डिसॉल्व हुआ। और निश्चित रूप से ऐसा चमत्कार modern homeopathy से जो उन्हें प्राप्त हुआ, उसके माध्यम से न केवल उन्होंने सर्जरी बचाई बल्कि अपनी कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी या अन्य कई प्रकार के साइड इफेक्ट से भी बचाकर इस एज में, जबकि साठ और पैंसठ की एज में लगभग ये कहा जाता है कि कोई भी सर्जरी कीमोथेरेपी इतना आसान नहीं होता, ऐसी स्थिति में भी बिना किसी कीमोथेरेपी, बिना किसी रेडियोथेरेपी, बिना किसी सर्जरी के केवल modern homeopathy super special concept treatment से उन्होंने फायदा लेकर आज अपने आप को स्वस्थ सिद्ध किया। इस बात की पुष्टि उनकी सुपुत्री ने अपने शब्दों में बताया कि किस तरीके से modern homeopathy ने उनके लिए किसी चमत्कार या वरदान से कम काम नहीं किया। और निश्चित रूप से दोस्तों, ये जो मिस्टर परसराम जी गौड़ का जो एग्जाम्पल है, काफी सारे कोलोरेक्टल कार्सिनोमा या रेक्टल कार्सिनोमा के पेशेंट्स के लिए किसी चमत्कार या वरदान या प्रेरणा से कम नहीं साबित होगा, ऐसा हमारा विश्वास है और ऐसा हमारा प्रयास भी है। दोस्तों, अगर हम कैंसर से न केवल रेक्टल कार्सिनोमा बल्कि कई प्रकार के कैंसर से जो modern homeopathy से लाभान्वित पेशेंट के बारे में बात करें, हमारे यूट्यूब के चैनल पर जाकर या वेबसाइट पर जाकर उन काफी सारे पेशेंट्स के बारे में आप देख सकते हैं जिनको हमने स्टेज वन से स्टेज फोर तक के कैंसर में न केवल modern homeopathy से फायदा दिया बल्कि कीमो, रेडियो सर्जरी और इम्यूनोथेरेपी का चारों काम एक साथ करके उनके लिए किसी प्रकार से जो भी जीवनदायिनी देने का हमने जो काम किया है वो निश्चित रूप से उनके लिए किसी चमत्कार से कम साबित नहीं हुआ। दोस्तों, उनमें से कई पेशेंट ऐसे हैं जो कई प्रकार के सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी के कराने के बावजूद भी रिकरेंस लेकर स्टेज फोर पर हमसे मिले थे और लगभग उस स्टेज पर जब उनको कोई ऑप्शन नहीं था फिर भी उन्होंने modern homeopathy के इस फाइनल विकल्प के रूप में ही सही, अंतिम विकल्प के रूप में ही सही, लेकिन किसी न किसी तरीके से अपने आप को वापस नया जीवन प्राप्त किया। और निश्चित रूप से उन्होंने इस बात की पुष्टि अपने डॉक्यूमेंट्रीज या उनके द्वारा बनाए गए वीडियो, उनके द्वारा लिखे गए रिव्यू या उनके प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर आप समझ सकते हैं, इवन डॉक्टर्स भी वेरीफाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम modern homeopathy से अन्य कई प्रकार के कैंसर पर जिस तरीके से हमने जो जीत हासिल की है, अगर उस बारे में कई अन्य पेशेंट्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले मिस आसिया अंसारी, जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, जो कि दुनिया की सबसे most aggressive brain cancer GBM cancer glioblastoma एक ऐसा कैंसर जो कि बहुत तेजी से बढ़ता है, उससे ग्रसित थी और दो बार उन्होंने ब्रेन सर्जरी कराकर दो बार अपने जीबीएम कैंसर की गठानों को उन्होंने ऑपरेट किया, लेकिन ये उनका दुर्भाग्य था कि उन्हें तीसरी बार रिकरेंस हुआ और इस बार और उन्हें तीन गठान जीबीएम कैंसर की वापस रिकरेंस हुई। इसके कारण दोस्तों जब उन्हें फाइनली जब न्यूरो सर्जन्स ने और लगभग ऑन्कोलॉजिस्ट ने मना कर दिया कि अब इस स्टेज पर तीसरी बार सर्जरी करने का रिस्क भी नहीं ले सकते हैं, तो दोस्तों ऐसी अवस्था में जब मिस आसिया अंसारी के पास जब कोई भी विकल्प नहीं बचा था, लगभग सब जगह से हाथ खड़े कर दिए गए थे, तब ये modern homeopathy super speciality concept treatment का जो उन्हें चमत्कार प्राप्त हुआ कि केवल एक साल के ट्रीटमेंट से ना केवल उन्होंने अपनी साढ़े पांच सेंटीमीटर, ढाई सेंटीमीटर और ढाई सेंटीमीटर तीनों गठानों को डिसॉल्व किया, बल्कि बिना किसी सर्जरी के, बिना किसी इम्यूनोथेरेपी के, बिना किसी कीमोथेरेपी के, बिना किसी गामा रेडियोथेरेपी के आज वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं और बिना किसी जीबीएम के रिकरेंस के आज अपने आप को स्वस्थ घोषित कर पा रही है। अगर दोस्तों जीबीएम कैंसर का कोई एक पेशेंट भी अगर दुनिया में किसी प्रकार से क्योर्ड अवस्था में अगर हम जानना चाहें तो हो सकता है कि modern homeopathy का ये जो सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट ट्रीटमेंट का जो चमत्कार मिस आसिया अंसारी के लिए जो हमें प्राप्त हुआ वो निश्चित रूप से कई सारे कैंसर के लिए किसी प्रेरणा या चमत्कार से कम साबित नहीं होगा। इसी तरीके से कई अन्य कैंसर रोगियों के बारे में अगर बात करें तो माउथ कैंसर से ग्रसित मिस्टर सुरेश की राउटी मध्य प्रदेश के रहने वाले थे, उन्होंने कभी उन्होंने करीब माउथ कैंसर की गठान को केवल modern homeopathy से डिसॉल्व किया और अपनी जितनी भी कैंसर मार्कर की रिपोर्ट्स हैं वो पूरी तरीके से नॉर्मल प्राप्त की। इसी तरीके से इसोफेजियल कैंसर से ग्रसित मिस्टर ओम प्रकाश बनवत जो कि आष्टा मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, जिन्होंने केवल चार महीने के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से न केवल इसोफेजियल कार्सिनोमा की गठान को डिसॉल्व किया बल्कि बिना किसी कीमोथेरेपी के आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रहे हैं। दोस्तों इसी प्रकार की लीवर कैंसर के बारे में बात करें तो मिस्टर चंद्रभान सिंह परिहार, जो उन्होंने केवल एचसीसी हिपेटोसेल्यूलर कार्सिनोमा के लिए, जिसमें एक तरीके से उन्हें लीवर ट्रांसप्लांट या एक तरीके से काफी कीमोथेरेपी सर्जरी की जो रिस्क बताई गई थी जिसे वो लेना नहीं चाह रहे थे, उसके लिए केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से चार महीने के ट्रीटमेंट से उन्होंने काफी अच्छी रिकवरी की, आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रहे हैं। इसी तरीके से पेरी एम्पुलरी कार्सिनोमा से ग्रसित इक्यासी साल की उम्र में मिसेस मुन्नी बाई, जिन्होंने ढाई से तीन सेंटीमीटर की जो कैंसर की गठान है बिना किसी सर्जरी के modern homeopathy से डिसॉल्व की और बिना किसी कीमोथेरेपी के पूरी तरीके से स्वस्थ किया। इसी तरीके से रिट्रोपेरिटोनियल कार्सिनोमा से ग्रसित मिसेस फातिमा भी, जो कि सागर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, करीब छह सेंटीमीटर की गठान, करीब सिक्सटी इंटू फोर्टी एम एम, छह सेंटीमीटर की गठान उन्होंने केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से बिना किसी रिस्क लिए, बिना किसी सर्जरी के पूरी तरीके से डिसॉल्व की और बिना किसी कीमोथेरेपी के वापस अपने आप को स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। इसी तरीके से दोस्तों प्रोस्टेट कैंसर से ग्रसित मिस्टर नर्मदा प्रसाद जी गौड़, जिन्होंने करीब नब्बे से सौ ग्राम का प्रोस्टेट को modern homeopathy के चमत्कार से तेईस से चौबीस ग्राम पर लाकर स्थिर किया और साथ में अपना जो बढ़ा हुआ पीएसए लेवल है जो सौ के ऊपर पहुंच चुका था, केवल दो महीने के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से एक के नीचे लाकर पूरी तरीके से नॉर्मल सिद्ध किया। इसी तरीके से मिस्टर अनिल कुमार शर्मा जी, जो कि उदयपुर राजस्थान के रहने वाले हैं, केवल दस दिन के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से उन्होंने प्रोस्टेट कैंसर का बढ़ा हुआ पीएसए लेवल जो कि बीस के आसपास पहुंच चुका था, पूरी तरीके से कंट्रोल करके एक से दो के बीच में लाकर स्थित किया। इसी तरीके से मिस्टर विनय थुल जी, जो कि दुर्ग मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, प्रोस्टेट कैंसर की 90 ग्राम की जो उनकी एक्सटेंशन थी उसे पूरी तरीके से कंट्रोल करके नॉर्मल किया। साथ में जो बढ़ा हुआ पीएसए लेवल जो कि 90 के आसपास पहुंच गया था, जो कि 10 के पास लाकर आज भी वो पूरा अच्छा कंट्रोल लेकर modern homeopathy से फायदा ले पा रहे हैं। इसी तरीके से प्रोस्टेट कैंसर से ग्रसित मिस्टर वासुदेव रहेजा, जिन्होंने 34 ग्राम के प्रोस्टेट को 17 ग्राम पर लाकर स्थिर किया, साथ में अपना जो बढ़ा हुआ पीएसए लेवल है वो भी पूरी तरीके से कंट्रोल किया। मिस्टर आसिफ रहमान साहब, जिन्होंने बढ़ा हुआ पीएसए लेवल केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से कंट्रोल किया, साथ में जो अपना प्रोस्टेट का जो चौसठ ग्राम का वेट है उसे तेईस से चौबीस ग्राम पर लाकर स्थिर भी किया। तो दोस्तों, इस तरीके के मेल प्रोस्टेट कैंसर के साथ अगर हम कुछ फीमेल कैंसर के बारे में अगर बात करने जाएं तो फीमेल कैंसर में ओवेरियन कैंसर जो कि मिसेस निशा जैन 9 सेंटीमीटर की गठान लेकर जब हमारे पास आई थी, उनका कैंसर मार्कर काफी बढ़ चुका था, C A one twenty five, C A fifteen point three, C A nineteen point nine, C E A काफी बढ़ी हुई अवस्था में था। और ऐसी अवस्था में केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से ना केवल उन्होंने इस 9 सेंटीमीटर की गठान को डिसॉल्व किया, बल्कि जो, जो कि जो मेटास्टेटिस एक तरीके से पूरा ओमेंटम तक पहुंच चुका था उसे भी पूरी तरीके से कंट्रोल किया और अपने कैंसर मार्कर को भी पूरी तरीके से नॉर्मल करके आज मंदसौर मध्य प्रदेश में वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। दुनिया के लिए किसी प्रेरणा से कम साबित नहीं हो रही है। इसी तरीके से अगर हम फीमेल कार्सिनोमा में अगर बात करें सर्वाइकल कैंसर की, तो मिसेस सोनी बाई, जिन्होंने चौरासी साल की उम्र में साढ़े तीन सेंटीमीटर की गठान को केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से डिसॉल्व किया और साथ में बिना किसी कीमोथेरेपी के अपना स्वस्थ जीवन वापस प्राप्त किया। मिसेस जमीला भी, जिन्होंने सर्वाइकल कैंसर के लिए प्राइमरी स्टेज में modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर केवल चार महीने के ट्रीटमेंट से अपनी सर्वाइकल कैंसर की जो अवस्था थी उसे पूरी तरीके से नॉर्मल की और साथ में बिना किसी ऑपरेशन कराते हुए, बिना किसी सर्जरी का सपोर्ट लिए, बिना किसी कीमोथेरेपी लिए अपने आप को वापस स्वस्थ साबित किया। इसी तरीके से दोस्तों एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा से ग्रसित Mrs Nirmala Jain stage four endometrial carcinoma से ग्रसित थी। ऑपरेशन के बाद उन्हें कीमोथेरेपी के बारे में बताया गया था, पर उन्होंने कीमोथेरेपी न लेते हुए केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से अपने आप को पूरी तरीके से स्वस्थ किया। इसी तरीके से ब्रेस्ट कैंसर से ग्रसित दो पेशेंट के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। मिसेस कांताबाई बापना जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, मिसेस चंद्रशिला जी सोलंकी जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जिन्होंने ऑपरेशन के बाद केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से बिना किसी कीमोथेरेपी के, बिना किसी रेडियोथेरेपी के अपने आप को चार से पांच साल से जो स्वस्थ जीवन वो जी रही हैं अपने बारे में बताया। इन सब की पुष्टि आप हमारे यूट्यूब के चैनल पर जाकर या वेबसाइट पर जाकर इन सभी पेशेंट्स के बारे में देख सकते हैं, उनके बारे में जान सकते हैं या उनकी रिपोर्ट्स के आधार पर उनके बारे में समझ भी सकते हैं। दोस्तों इसी तरीके से अगर हम ब्लड कैंसर के लिए modern homeopathy का सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट ट्रीटमेंट के चमत्कार के बारे में बात करें, मिस्टर कुलदीप शर्मा जी, जिन्होंने AML cancer, acute myeloid leukaemia की स्थिति में जब उनकी स्थिति ऐसी खराब हो चुकी थी कि हॉस्पिटल में काफी समय ट्रीटमेंट लेने के बाद जब उनका प्लेटलेट सत्रह हजार से ऊपर नहीं जा रहा था, तो केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से उन्होंने एक हफ्ते के ट्रीटमेंट से जो हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लिया उसके बदौलत उनका जो प्लेटलेट बढ़कर दो लाख ग्यारह हजार के आसपास आ गया और केवल पंद्रह दिन के अंदर साढ़े चार लाख के पास आकर स्थिर हो गया। और दोस्तों केवल सात दिन में एक्यूट माइलॉइड ल्यूकेमिया जैसा कैंसर पे उन्होंने विजय प्राप्त की और निश्चित रूप से modern homeopathy के एक और सक्सेस स्टोरी में अपना नाम उन्होंने शामिल भी किया। इसी तरीके से बेबी अद्विका जो कि उज्जैन मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जिसने modern homeopathy ट्रीटमेंट के सपोर्ट के आधार पर A L L acute lymphocytic leukaemia की जो कैंसर की बीमारी है उस पर विजय प्राप्त की और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रही हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम दो रेयर कैंसर के बारे में आज बात करने जा रहे हैं जिसमें modern homeopathy ने चमत्कार या वरदान से कम काम नहीं किया। ऐसे दो पेशेंट के बारे में अगर हम बात करें तो मिसेस मंजू झंवर जी जो कि एमाइलॉइडोसिस कैंसर जो कि एक रेयर कैंसर का टाइप है उससे ग्रसित थी। उनका जो एंटी प्रो लेवल है करीब अट्ठाईस सौ के ऊपर जा चुका था। उन्हें यूरिन में काफ़ी सोडियम लीकेज हो रहा था, उनके प्लेटलेट काफ़ी कम हो गए थे और ऐसी अवस्था में केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से ना केवल उन्होंने जो बढ़ा हुआ एंटी प्रो लेवल है उसे कंट्रोल करके तेरह के आसपास लाकर मेंटेन किया और अपना जो भी प्रोटीन लीकेज का प्रॉब्लम है, साथ में सोडियम लीकेज का जो प्रॉब्लम था उसे भी पूरी तरीके से कंट्रोल किया और साथ में उनके जो घटे हुए प्लेटलेट्स लेवल को भी उन्होंने कंट्रोल करके आज भी इंदौर में रहकर सात साल से वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं और दुनिया में एमाइलॉइडोसिस कैंसर पर विजय के लिए जो हम कह सकते हैं कि modern homeopathy से जो उन्हें चमत्कार प्राप्त हुआ, निश्चित रूप से उनकी जो कहानी है किसी एग्जाम्पल या एक तरीके से प्रेरणा से कम साबित नहीं हो रही है। दोस्तों इसी तरीके से एक और rare cancer spindle cell carcinoma, जिसमें हम कह सकते हैं कि पूजा लश्करी, जिसके बारे में यह बताया गया था कि एक बार उन्हें जो ऑपरेट हुआ था छह साल पहले, उसमें उन्हें यह बताया गया था कि आपको दूसरी बार अगर होगा तो शायद उसके लिए ऑपरेशन या कीमोथेरेपी के बावजूद भी पाँच साल से ज़्यादा सर्वाइवल रेट नहीं बताया गया था। और ऐसी अवस्था में जब उन्हें दूसरी बार रिकरेंस हुआ तो केवल modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से तीन साल पहले जो उन्होंने हमसे ट्रीटमेंट लिया था उसके बदौलत वो आज भी तीन साल बाद, मतलब अपने कैंसर की प्रारंभिक अवस्था से छह साल क्रॉस करके अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रही हैं, बिना किसी कीमोथेरेपी के, बिना किसी सर्जरी के। और जो स्पाइंडल सेल कार्सिनोमा का जो प्रोग्नोसिस बताया गया था पांच साल से ऊपर ज्यादा जीवन नहीं जीने का, उस बात को उन्होंने गलत साबित किया केवल modern homeopathy के चमत्कार से, और आज इंदौर में रहकर अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही है, अपने बारे में बता पा रही है। और इन सभी के बारे में आप हमारे चैनल पर जाकर उनके बारे में अच्छे से समझ सकते हैं, जान सकते हैं। उनके रिपोर्ट्स के आधार पर प्रेरणा लेकर आप अपने स्वयं के लिए भी किसी भी प्रकार के कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए modern homeopathy का उपयोग लेकर फायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों हम अंत में यही कहना चाहेंगे कि modern homeopathy आज के डेट में किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए हमने काफी मेहनत किया है और निश्चित रूप से आज जो हमारी मेहनत है दुनिया के लिए किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। और निश्चित रूप से दोस्तों इतने सारे पेशेंट्स के एग्जाम्पल से अगर आपको लगता है किसी भी एक पेशेंट के डेटा से आप किसी भी एक पेशेंट की जान बचा सकें, किसी भी एक पेशेंट को प्राइमरी स्टेज में अगर कैंसर का ट्रीटमेंट दिलवा सकें, तो निश्चित रूप से इसका फायदा जरूर लेवें। अगर आपको पता नहीं चलता है तो आप अंतिम अवस्था में ही सही, अंतिम विकल्प में ही सही, आखिरी मोमेंट्स में ही सही, लेकिन modern homeopathy चिकित्सा का उपयोग लेकर निश्चित रूप से इसका फायदा जरूर लें। दोस्तों, इसी संदर्भ में एक और पेशेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं, मिसेस चौधरी, जिन्होंने 2005 से 2011 तक जो ब्लड कैंसर की ऐसी अवस्था जिसमें टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल ने उन्हें कह दिया था कि 4 या 5 दिन से ज़्यादा इनके लिए जीवन बचना मुश्किल है, और जीवन के अंतिम घड़ी में उन्होंने modern homeopathy ट्रीटमेंट का उपयोग जो लिया उसका फायदा ये मिला कि उन्होंने इतना बॉडी रिस्पॉन्स अपने आप को मेंटेन किया कि कैंसर जैसी अवस्था पर, ब्लड कैंसर की अवस्था में भी उन्होंने विजय प्राप्त करके 6 साल अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। और उनके लिए जितना भी हम अच्छा कर सकते थे, लगभग 6 साल तक उन्होंने modern homeopathy से फायदा लेकर अपने परिवार को साथ दिया। और निश्चित रूप से ये चमत्कार था modern homeopathy का कि ऐसी अंतिम अवस्था में भी किसी न किसी तरीके से आपके लिए ये जीवनदायिनी बनकर साबित हो रही है और कहीं ना कहीं से आपके लाइफ स्पैन को बढ़ाने में, इवन आपके कैंसर को अटैक करके पूरी तरीके से जड़ से समाप्त करने में भी वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। तो दोस्तों, अंत में यही कहना चाहूँगा कि आप modern homeopathy का फायदा लेवें, स्वयं भी modern homeopathy का फायदा लेकर उसका उपयोग लेवें और दूसरों को उपयोग लेने के लिए प्रेरित करें। modern homeopathy एक ऐसा सुपर स्पेशलिटी फास्ट ट्रीटमेंट जिसमें हम बिना साइड इफेक्ट का, बिना परहेज का, बिना किसी केमिकल का आपको एक कॉस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट दे पाते हैं। और कैंसर, किडनी फेलियर, कोमा, अस्पताल में गंभीर रूप से भर्ती मरीज, ऑटो इम्यून बीमारियां या सर्जरी से ग्रसित बीमारियों के लिए या कई प्रकार के लाइफ स्टाइल रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए जो 300 प्रकार की बीमारियों में हमने जो काम किया है, जिसके आधार पर हमने 3000 से ज़्यादा पेशेंट जो ठीक करके आज के डेट में यूट्यूब या वेबसाइट के माध्यम से जो लोगों के लिए एक तरीके से प्रेरणा के रूप में साबित हो रहे हैं। हम निश्चित रूप से उम्मीद करते हैं कि ऐसी ही खुशियां जिस तरीके से इन 3000 पेशेंट्स के चेहरों पर हमने modern homeopathy से चमत्कार देकर साबित किया, कहीं ना कहीं हम इसी तरीके की खुशियां आपके लिए भी ला पाएं। इसी उम्मीद के साथ अगर आपको लगता है कि आप इंदौर स्थित Arogya super speciality modern homeopathy clinic जो कि जंजीरवाला चौराहा न्यू पलासिया में स्थित है, आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन की जरूरत समझते हैं तो निश्चित रूप से आप आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन लेवें। अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप जितने डिटेल्स हैं, रिपोर्ट्स हैं, हमें व्हाट्सअप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित कर देवें। हम लोग आपसे बात करके आपके द्वारा बताए गए डिटेल्स को वेरीफाई करके ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से घर बैठे भी आपको कुरियर के माध्यम से modern homeopathy super speciality concept की जो हमारी ट्रीटमेंट किट होगी वो कुरियर के माध्यम से भी भेज सकेंगे और घर बैठे भी दुनिया की किसी भी प्रकार की गंभीर से गंभीर, दुर्गम से दुर्गम, लाइलाज से लाइलाज या एक तरीके से जिसमें मेडिकल साइंस काफ़ी रिसर्च कर रहा है, ऐसी कई लाइलाज बीमारियों पर भी जो हमने काम किया है उसका फायदा आपको देकर एक कदम modern homeopathy से देखकर निश्चित रूप से उन बीमारियों पर विजय प्राप्त करने के लिए आपका साथ दे सकेंगे। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों, आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें और समाज की मुख्य धारा में जुड़कर सामाजिक कर्तव्य भी अच्छे से निभा पाएं, सोशली अपना दायित्व ले पाएं, मेंटली अपने आप को पूरी तरीके से स्थिर कर सकें और सबसे अच्छी बात है फिजिकल जो भी आपकी परेशानी है उसे हम modern homeopathy से दूर करें। इस बात की पुष्टि आपकी रिपोर्ट्स में भी हो और आपके बॉडी रिस्पॉन्स में भी साबित हो। इसी उम्मीद के साथ कि आप सभी modern homeopathy का फायदा लेवें, इसका ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताने में मदद करें। मैं doctor Arpit Chopra Jain, Arogya super speciality modern homeopathy clinic, Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे Arpit Chopra Jain, जिन्होंने बताया कि modern homeopathy दवाइयों की मदद से rectal cancer जैसे गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म किया जा सकता है। अगर आप भी किसी गंभीर बीमारी या सामान्य बीमारी से परेशान हैं तो आप जल्द से जल्द सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति को प्राथमिकता दें। और अगर आप ये मानते हैं कि इस वीडियो से आप किसी की जान बचा सकते हैं या किसी के लिए मददगार साबित हो सकता है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए आरोग्य modern homeopathy. नमस्कार, टेक केयर।